सो बच्चों एक नया क्वेश्चन लिखिए जरा अपनी कॉपी में। Mister X is a seller for fruits, for गड़बड़ लग रहा है, of fruits. When the price, अब सही होगी स्पेलिंग, सही होगी स्पेलिंग, चलिए। When the price was rupees 100, he used to sell 10 kilogram. Price 120 हो गई, he is willing to sell 12 kilogram. Price 150 हो गई, willing to sell 18 kg. Price 200 हो गई, willing to sell 30 kg. एक बिहेवियर आपको नजर आया होगा बच्चों, जैसे जैसे प्राइस बढ़ रही है वैसे वैसे इसकी विलिंगनेस टू सेल भी बढ़ रही है। समझ में आ गया? तो सिर्फ हम दो चीजों की बात करेंगे, one is called as price and other is called as what, quantity. तो ये जो प्राइस के बढ़ने से जब हम एज अ बिजनेसमैन ज्यादा बेचना चाहें बच्चों, और हमको बाकी किसी भी चीज से मतलब नहीं है, इकोनॉमिक्स में इस फिनोमेना को क्या बोलते हैं? Law of Supply. खोपड़े में बात गई, छटपट इसको लिख लें बच्चों। तो ध्यान से मेरी बात सुनिएगा बच्चों, क्योंकि आपने डिमांड पढ़ा हुआ है तो एक बहुत बड़ी कंफ्यूजन भी होगी जो रिजॉल्व हो जाएगी, बट उसी का जस्ट उल्टा चलेगा। तो अगर आपके पास ढेर सारा स्टॉक पड़ा हुआ है और आप ज्यादा बेचना चाहते हैं, sorry that is not Law of Supply. क्योंकि मार्केट में नीड ज्यादा है पब्लिक की, इसलिए आप ज्यादा बेच रहे हैं, sorry that is not Law of Supply. क्योंकि गवर्नमेंट ने आपको बोला है कि आप एक अच्छे बिजनेसमैन हैं, आप भारत बायोटेक हैं, आप ज्यादा से ज्यादा दवाइयां प्रोड्यूस करिए, ज्यादा से ज्यादा लोगों को इंजेक्शन ठोके जा सके ताकि डेथ रेट कम हो जाए, but sorry that is not Law of Supply. आप इसलिए सामान बेच रहे हैं क्योंकि कल को रिसेशन आ जाएगा तो आपका सामान बिकेगा नहीं, that is again not Law of Supply. तो Law of Supply क्या है? Willingness to sell more only and only when the price goes up. सिर्फ प्राइस के बढ़ने से अगर आप ज्यादा बेचना चाहते हैं तो Law of Supply है बच्चों, और किसी रीजन से अगर ज्यादा बेचना चाहते हैं तो ये Law of Supply नहीं होगा। सबको समझ में आ गया? चलिए, तो supply refers to the quantity that producer is willing to sell at alternative prices, जो मैंने आपको एग्जांपल अभी दिया, during a given period of time. जितना ज्यादा आपके पास स्टॉक होगा उतना ज्यादा आप बेच पाएँगे, बट ये Law of Supply नहीं है बच्चों। जितना प्राइस बढ़ेगा बाजार में आप उतना ज्यादा बेचना चाहेंगे, ये Law of Supply है। खोपड़े में बात गई। तो बच्चे कहेंगे सर अगर प्राइस नहीं बढ़ रहा हम तब भी ज्यादा बेचना चाहते हैं, तो उसे क्या बोलेंगे? जैसे डिमांड में पड़ा था क्वांटिटी डिमांडेड, यहाँ पे आएगा क्वांटिटी Supplied. तो टेंशन मत लीजिए, दो लाइन की डेफिनेशन झटपट लिख लें। सो स्टॉक और Supply में there is a difference children. Total quantity that we have with us is a stock and that what we are willing to sell is supply. आपके पास 200 चेयर्स गोडाउन में पड़ी हैं, बट आपने 50 चेयर्स 3 रुपीस के प्राइस से, 100 चेयर्स 4 रुपीस की प्राइस से मार्केट में बेचने की सोची है, प्लानिंग की है, it is Supply. तो आप ये भी बोल सकते हैं कि शोरूम में जो सामान रखा होता है वो क्या है? Supply, और यार्ड में जो सामान रखा होता है इट इज स्टॉक. तो मेरे पास 20 सेट्स स्टडी मटेरियल है, बट अभी मैं बच्चों को वो नहीं देना चाहता हूँ क्योंकि अभी वो चैप्टर आया ही नहीं है, तो it is stock. But when I keep it on my table to be distributed to the children during lecture, it becomes supply. तो आपके घर में किचन में 10 केजी आटा रखा है, क्या एक ही दिन रोटी बन जाएगी पूरे आटे की? No, it is stock. Mummy ने 2 केजी आटा निकाला और सो कॉल्ड उसका डो बना के रोटी बनानी स्टार्ट कर दी, that is Supply. समझ में आ गई बात? स्टॉक और Supply में क्या डिफरेंस है? नहीं, stock basically doesn't refer to inventory क्योंकि ये इकोनॉमिक सब्जेक्ट है। Had it been accountancy, I would have said कि स्टॉक is inventory. हो सकता है आपकी इकोनॉमिक्स बुक में आपको इन्वेंट्री शब्द लिखा हो मिले, बट वो इकोनॉमिक्स में यूज करना गड़बड़ होता है क्योंकि इकोनॉमिक्स में इन्वेंट्री जैसा शब्द आता ही नहीं है। इवन फाइनेंशियल अकाउंटिंग में भी नहीं आता, कॉस्ट अकाउंटिंग में इन्वेंट्री शब्द बना हुआ है।
मान लीजिए सर एक कपड़ों की दुकान है तो कपड़े हमारे अगर बॉक्सेस में रखे हुए हैं।
हाँ, नहीं नहीं, बॉक्सेस में रखे हैं, बट दुकान में किस लिए रखे हैं बिजनेसमैन ने? बेचने के लिए। अगर आपने एक ही शर्ट के 15 पीस खरीदे, एक ही साइज, एक ही कलर, एक ही शेप, एक ही डिजाइन, 15 पीस, 5 आपने दुकान पे रखे हैं, 10 गोडाउन में है, तो गोडाउन वाले को स्टॉक बोलेंगे और शॉप वाले को Supply. आपकी विलिंगनेस टू सेल जब जाहिर हो जाएगी, that's Supply. Is that clear? आपकी शादी होने वाली है बट मम्मी ने अभी रिश्ता ढूंढना स्टार्ट नहीं किया, यू आर स्टॉक. जब रिश्ता ढूंढना स्टार्ट कर देंगे तो क्या होगा? तब Supply हो जाएगा। ओके, ढेर सारे क्वेश्चन पेपर्स टीचर आए एज एन इनविजिलेशन ड्यूटी करने क्लास में, बांटेंगे, बट अभी उनकी टेबल रखा है। जब बोला भाई सारे बच्चे सेटल हो जाओ, तब तक वो क्या होगा? स्टॉक. जैसे टीचर ने हाथ में उठाया तो विलिंगनेस टू सेल हुआ ना, तब क्या बन गया? Supply. जितनी बी कॉपीज रखी हैं सारी की सारी आपको देने के लिए है, तो it is Supply. But 50 B copies आई थी, 20 बढ़ गई, 30 वापस लौट गई टू द एग्जामिनेशन रूम, वो 30 क्या हो जाएँगी? स्टॉक. कल सवेरे फिर निकलेंगी तो वो Supply बन जाएगी। तो stock is total quantity available, but जब विलिंगनेस टू सेल होगा तभी वो बन पाएगा Supply. समझे इस बात को?
खरीदे हैं और वो है स्टॉक और
हाँ चलिए, हाँ, मोती महल वालों ने एफएमसीजी प्रोडक्ट खरीद लिए, आटा वगैरह सब कुछ किचन में रखा है, बट जितना आज आटा गूंद लिया वो Supply है, बाकी सब क्या है? स्टॉक है। पेट्रोल पंप पे जितना पेट्रोल है टैंक में बेचने के लिए तो है, सबका सब Supply है, बट जब रात को पेट्रोल पंप बंद हो गया, अब नहीं बेचना, अब क्या बन गया? स्टॉक बन गया। ओके चलिए,
दुकान रात बंद हो जाएगा तो वो स्टॉक बन जाएगा।
हाँ तो आप उसको स्टॉक बोलेंगे। तभी तो थर्टी फ़र्स्ट मार्च को जब ईयर एंड होता है बैलेंस शीट में स्टॉक नोट होता है ना Supply थोड़ा नोट होती है। Is that clear और जब आप बेचते हो तो आप उसको सेल बोलते हो। फाइन चलिए। इन दोनों में सर क्या डिफरेंस होता है? इन दोनों में दो डिफरेंसेस होते हैं। ये थोड़ी बकवास है, इसको कम समझिएगा। ये पूरा circle children is called as supply किसी एक को ले लीजिए, दस रुपए पे तीस यूनिट बेचना चाहते हैं, या बीस पे चालीस, और थर्टी पे फिफ्टी if not forty पे sixty individually it is called as quantity supplied and all together it is called as what children? Supply. I repeat children, individually इन सबको हम क्या बोलेंगे? Quantity supplied and all together it is supply. But ये थोड़ा बकवास कॉन्सेप्ट है। क्या?
क्वांटिटी क्वांटिटी दोनों से देखते
नहीं, पूरे फिनोमेना को, पूरे फिनोमेना को। The quantity at which the quantity which is supplied at some particular price at some particular तो यहाँ पे आपको चार क्वांटिटी सप्लाइड नज़र आ रही है। ये भी क्वांटिटी सप्लाइड है बच्चों, ये भी क्वांटिटी सप्लाइड ये भी क्वांटिटी सप्लाइड और ये भी क्वांटिटी सप्लाइड और इन सबको एक साथ मिला देंगे तो क्या होगा? Supply तो this is singular and this is plural इतना समझ में आ गया? बट इस बकवास को कम ध्यान रखना है। मैं आपको एकदम एप्ट चीज़ बता रहा हूँ। सिर्फ़ प्राइस की वजह से प्राइस बढ़ेगा तो I am willing to sell more घटेगा तो I am willing to sell less full stop it is supply but अगर स्टॉक एक्सेस हो गया है पड़े पड़े खराब हो जाएगा that's why I am willing to sell more it is quantity supply government compulsion है भारत बायोटेक के ऊपर। प्राइस मत देखिए, बस दवाई बनाते जाइए और देते जाइए, क्योंकि लोगों को फ्री में इंजेक्शन ठोकने हैं। It is also quantity supplied is that clear market में कंपटीशन है, हम सस्ते दाम पे भी अपना स्टॉक क्लियर करके मार्केट लीडरशिप स्टैब्लिश करने के लिए ज़्यादा बेच रहे हैं। It is also quantity supplied क्योंकि हमारी मशीन बड़ी सो कॉल्ड एफिशिएंट है, बहुत ज़्यादा आउटपुट देती है, दूसरा प्रोड्यूसर इतना ना बेच पाए मार्केट कैप्चर करना है लीडर बनना है। That's why we are willing to sell more it is what quantity supplied
sir वो जो हम लोग की एक्सपेंशन और यस
इतना समझ में आया बच्चों? अब इस सारे मीनिंग को उल्टा कर दीजिए। इस सारे मीनिंग को उल्टा कर दीजिए। मतलब सर मतलब ये था प्राइस के बढ़ने से I am willing to sell more ये क्वांटिटी सप्लाइड है। तो सर इतना आपने उल्टा क्यों बोला? ताकि आप इस बात को ध्यान रखें, नहीं तो गड़बड़ा जाएँगे। फिर से सुनिए मेरी बात, मेरे पूरे पिछले चार मिनट के लेक्चर को उल्टा कर दीजिए। अगर दाम बढ़ने से मैं ज़्यादा बेचना चाहता हूँ फिनोमेना is quantity supply दाम गिरने की वजह से मैं कम बेचना चाहता हूँ it is quantity supplied मोदी जी ने आधार पूना वालों को बोला, भैया ज्यादा दवाई बनाओ, ज्यादा बेचो मार्केट में ताकि लोग मरे ना। It is what children? Supply. पड़े पड़े सामान खराब ना हो जाए तो भैया ज्यादा बेच दो बाजार में, it is Supply. समझ में आ गया? क्योंकि मार्केट लीडर बनना है, ज्यादा बेचना है, it is Supply. Logic समझ में आया? डिमांड फंक्शन याद है बच्चों? प्राइस की वजह से होता तो, तो क्वांटिटी डिमांडेड, और किसी वजह से होता तो, तो डिमांड। वही चीज यहाँ पे भी है, प्राइस की वजह से होगा तो quantity demanded, sorry quantity supplied, और किसी वजह से होगा तो Supply. तो झटपट एक कॉम्पोजिशन अपने नोट्स में लिखें चिल्ड्रन, Supply फंक्शन। हाँ बोलिए कृष्ण जी,
सर जो हम लोग ने एक्सपेंशन और इंक्रीज का कॉन्सेप्ट पढ़ा सर यही है ना सर? डिमांड पढ़ा तो Supply में तो यही तो हुआ ना।
इससे रिलेटेड कुछ पूछना है आपको? इससे रिलेटेड कुछ पूछना है? डिमांड में क्या पड़ा था सर, आप पैदा कब हुए थे सर, आप मरेंगे कब सर, आप कितना अर्न करते हैं सर, घूमने कब गए थे फैमिली के साथ? I am least interested in answering this. अपनी क्वेरीज आप मेरे से तब पूछिएगा जब मैं आपसे पूछूँ कि भाई इसमें कोई क्वेरी है क्या, नहीं तो किसमें क्या था मेरे को इन चीजों का एहसास बिल्कुल ना दिलवाएँ, मैं सब पढ़ा दूँगा, बिल्कुल परेशान मत होइए। ये कृषि जी पता नहीं क्या खा के आते हैं, इनके पेट में क्या दर्द हो जाता है भगवान जाने। एक दो लात खा लिया करो जरा तो पेट का दर्द ठीक हो जाएगा। चलिए बच्चों, तो आ गया price of a commodity, P R G F P, उसके बाद लिख लेते हैं so called I dot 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 dot. ध्यान से मेरी बात सुनिएगा बच्चों, ये सीक्वेंस में थोड़ी आगे आप पढ़ेंगे। अगर प्राइस मेरे प्रोडक्ट की बाजार में ज्यादा है, आप मेरे को सजेस्ट करिए as a businessman I should sell more और I should sell less. Geetika ji, Hardik ji, Kushal ji, Tushar ji, suggest क्या करें? सो गए क्या भाई?
Sell more.
I should sell more. और अगर प्राइस कम हो रही है अभी तो मेरे को क्या करना चाहिए? I should sell less. This phenomena is called as what? Quantity supplied. Coca Cola दो प्रोडक्ट्स बनाता है चिल्ड्रन, एक बनाता है कोका कोला कोल्ड ड्रिंक और एक बनाता है मिनट मेड जूस, जो आपको मिलेगा सो कॉल्ड मैकडोनल्ड्स में। अगर मिनट मेड जूस महँगा बिक रहा है और Coca Cola beverage cold drink सस्ती बिक रही है, वो क्या ज्यादा बेचना चाहेंगे? Minute Maid. Coca Cola cold drink नहीं बेचना चाहेंगे। तो कोका कोला कोल्ड ड्रिंक और मिनट मेड के कंपैरिजन में उनको ज्यादा रेवेन्यू कहाँ पे मिलेगा?
मिनट मेड में। This is children supply. अगर आप मिनट मेड को ज्यादा बेच रहे हैं, कोका कोला को कम बेच रहे हैं। बट अगर सिर्फ महँगा दाम होने पे मिनट मेड ज्यादा बिक रहा है तो इट इज क्वांटिटी सप्लाइड। यहाँ पे प्राइस ऑफ रिलेटेड गुड्स ऐसे काम करता है। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ ये सब्सटीट्यूट्स हैं कंपनी के, कॉम्प्लीमेंट नहीं है। तो डिमांड में सब्सटीट्यूट और कॉम्प्लीमेंट दोनों पड़ा था प्राइस ऑफ रिलेटेड में, यहाँ पे सिर्फ सब्सटीट्यूट है। ओके, तो मेरे को अगर एक्स सिलेबस पढ़ाने में प्रॉफिट ज्यादा है तो मैं किससे ज्यादा पढ़ाऊँगा? एक्स सिलेबस को। अगर वाई सिलेबस पढ़ाने में प्रॉफिट कम है तो मैं किसे नहीं पढ़ाऊँगा? Y syllabus. It is quantity supplied. X और वाई के कंपैरिजन में एक्स ज्यादा रेवेन्यू देके जा रहा है तो उसे हम ज्यादा बेच रहे हैं, इट इज Supply. इतनी बात समझ में आई? जी का मतलब क्या है? गवर्नमेंट पॉलिसी। अभी तक मेरे रेस्टोरेंट में गवर्नमेंट ने कोई टैक्स नहीं लगाया था, अब टैक्स लग गया। तो अब सौ रुपए का प्रोडक्ट जब हम बेच रहे हैं, दो रुपए उसमें टैक्स आ गया, तो हमारी जेब में कितना आएगा? 98। 95 तो हमारी खरीद है। तो पहले परचेज प्राइस 95 थी, 100 में बेचते थे, पाँच कमाते थे। अब दो रुपए तो सरकार टैक्स मांग रही है, तो प्रॉफिट्स कम हो गए बच्चों की, बढ़ गए? कम हो गए। क्या हमारा सो कॉल्ड चार्म होगा इसको बेचने में? It is called as supply. Future में प्राइस लग रहा है बढ़ने वाला है, should I be selling today children? No, it is supply. Future में प्राइस गिरने वाला है, आज मैं क्या करूँ? ज्यादा से ज्यादा बेच दें, it is supply. Input cost पहले चाइना से रॉ मटेरियल आता था, सस्ता पड़ता था, अब गवर्नमेंट ने बैन लगा दिया है, हमको सो कॉल्ड यूएस से मंगवाना पड़ रहा है, तो रॉ मटेरियल कॉस्ट बढ़ गई। क्या पब्लिक हमें ज्यादा पैसा दे देगी हमारे सामान का? No, profit margin will go down. इस वजह से अगर Supply इफेक्टेड है, सॉरी, इस वजह से अगर मार्केट में डिस्पैच इफेक्टेड है, तो इसे क्या बोलेंगे? Supply. ये बोलना गलत होगा ना, Supply इफेक्टेड हो तो Supply बोलेंगे। खोपड़े में बात गई। तो इनकी वजह से अगर so called quantity to be delivered in the market में कोई असर आ रहा है, it is called as what children? Supply. और प्राइस की वजह से आ रहा है तो क्वांटिटी सप्लाइड। इतनी कहानी सुनाई पड़ गई बच्चों? Any doubts? Many doubts? Mark करिए, मार्क करिए, करिए, मार्क करिए, सब लोग मार्क करते हैं जरा।
No sir.
हाँ वंश जी, आपके सवाल का जवाब मिलेगा, भरपूर मिलेगा। पहले मैं पहले अपनी पटर पटर कंप्लीट कर लूँ। इतना समझ में आ गया? इतना समझ में आ गया? आपको किसी जमाने में पढ़ाया गया था प्राइस की वजह से चेंज आएगा तो आप उससे क्वांटिटी डिमांडेड बोलेंगे या सप्लाइड हो गया। अदर फैक्टर्स की वजह से आएगा तो डिमांड बोलेंगे या Supply हो गया। सेम चीज हो गई। आपने बच्चों एक कॉन्सेप्ट पढ़ा था मूवमेंट और शिफ्ट का।
अगर मार्केट में दाम बढ़ा है तो मैं ज़्यादा बेचूँगा। It is movement में एक्सटेंशन। अगर दाम गिरा है तो मैं कम कचौड़ी बेचूँगा अपने ठेले पे। It is movement में कॉन्ट्रैक्शन। अगर गवर्नमेंट की पॉलिसी अनफेवरेबल है, मेरी कमाई कम कर रही है, तो मेरे को टॉमी और मोती ने नहीं काटा कि मैं ज़्यादा बेचूं, I sell less, ये डिक्रीज हुआ। गवर्नमेंट कह रही है सौरभ सर आपके प्रोडक्ट पे अभी तक दस परसेंट टैक्स था, सौ रुपए के सामान पे आप दस हमको देते थे, सत्तर का खरीदते थे और बीस कमाते थे, आज से टैक्स एग्जेम्प्ट, तो मेरी कमाई बढ़ गई क्योंकि टैक्स गवर्नमेंट ने माफ़ कर दिया, तो मैं ज़्यादा बेचना चाहूँगा। It is again supply contraction नहीं है, ये क्या है? Supply का इंक्रीज। तो इसकी वजह से हुआ, तो एक शब्द में Supply और फिनोमेना में क्या बोलेंगे? शिफ्ट बोलेंगे। इसकी वजह से हुआ, एक शब्द में क्वांटिटी सप्लाइड और फिनोमेना फिनोमेना में क्या बोलेंगे? मूवमेंट। इसकी वजह से बढ़ेगी क्वांटिटी तो एक्सटेंशन और घटेगी तो कॉन्ट्रैक्शन। इनकी वजह से बढ़ेगी तो इंक्रीज और घटेगी तो decrease. Is it a very great rocket science? हाँ कृष्ण जी, अब आप पूछिए क्या पूछना है आपको, पूछिए पूछिए पूछिए। तो जब मम्मी खाना बनाए, मम्मी खाना खा के डाइजेस्ट हो जाएगा ना, हाँ ऐसे जब बनाना इसको, अगर कोई प्रॉब्लम, मम्मी कहने बेटा खाओ तो पहले, तुम तो केबीसी के अमिताभ बच्चन में क्वेश्चन पे क्वेश्चन दागे पड़े हो, समझ में आ गया। तो ये पूरी Supply की रूपरेखा है चिल्ड्रन। फिर जैसे आपने इलास्टिसिटी पढ़ा था वहाँ पे, यहाँ पे भी आप इलास्टिसिटी पढ़ेंगे। Got it clear? But वहाँ पे डिमांड तीन टाइप्स की बढ़ी थी, प्राइस डिमांड, क्रॉस डिमांड, यहाँ पे इतने झुआ टाइप्स नहीं होते। कोई क्वेरी गीतिका जी, हार्दिक जी, कुशल जी, तुषार जी, कोई क्वेरी?
No sir.
पक्का? चलिए
No.
Seller perspective से होता
हाँ, ये सारी बातें सेलर के पर्सपेक्टिव से दी। मैंने जब चैप्टर अभी स्टार्ट किया लेक्चर, तो सबसे पहले क्या लिखा था? फ्रूट सेलर सौ रुपए पे इतना, एक सौ बीस पे इतना, एक सौ पचास पे इतना, एंड सो ऑन। तो वो पढ़ा था बायर के पर्सपेक्टिव से, और ये किसके पर्सपेक्टिव से पढ़े? सेलर। स्टार्टिंग में तो बताया था। अब दिमाग में खिचड़ी क्या पक रही है? सर जब दाम बढ़ेगा सेलर तो ज्यादा बेचना चाहेगा, कस्टमर तो भाग जाएगा, तो टांका कब भिड़ेगा?
है।
टांका नहीं भिड़वाना है, मार्केट इक्विलिब्रियम में बताऊँगा वो बात, समझ में आ गया? तो जब दाम बढ़ेगा, मेरे जैसे शॉपकीपर्स तो 24 घंटा दुकान खोले रहेंगे, आप जैसे कस्टमर भाग जाएँगे, तो सर ट्रेड कब होगा? बताया जाएगा जब मार्केट इक्विलिब्रियम पढ़ेंगे, बिल्कुल बताया जाएगा।
ये पूछना चाहता हूँ फिर डिमांड में वो हो जाएगा फिर सब।
नहीं नहीं कुछ नहीं होगा, पढ़ाऊँगा, बिल्कुल परेशान मत होइए, पहले Supply पढ़ लीजिए।
सर सर मुझे भी यही पूछना है सर जैसे फ्यूचर प्राइस में हम लोग डिमांड पड़े थी कि वो।
उल्टा चलता है, उल्टा चलता है, वो फिनोमेना यहाँ पे नहीं बताया जा सकता। उसके लिए इकोनॉमिस्ट ने मार्केट इक्विलिब्रियम का कॉन्सेप्ट पढ़ाया है।
तो प्राइस
डॉक्टर कहेगा दवाई कड़वी है, वो ज़्यादा कड़वी दवाई देगा ताकि इलाज हो जाए। आप ज़्यादा मीठी खाना चाहते हैं तो डॉक्टर की कड़वी दवाई का इफ़ेक्ट ज़्यादा डॉक्टर को देना है, आपको भागना है तो कहाँ पे आपकी कड़वी दवाई आपके मुँह में डाली जाए? यहाँ पे टांका कैसे भिड़ेगा? मम्मी गर्दन पकड़ के मुँह खोल लेंगी। तो वो आगे का कॉन्सेप्ट है। तो आपकी अप्रोच क्या है? दवाई कड़वी होगी तो मैं कम खाऊँगी, मीठी होगी तो मैं ज़्यादा खाऊँगा। डॉक्टर कह रहा है कड़वी है तो ज़्यादा दूँगा, मीठी है तो कम दूँगा। तो भाई कड़वी दवाई पे वो आगे, आप पीछे, मीठी दवाई पे आप आगे, वो पीछे। तो भाई कैसे दवाई मुँह पे जाएगी? मार्केट इक्विलिब्रियम, मम्मी पापा के बीच में आना पड़ेगा, पढ़ाया जाएगा, अब ये परेशान मत होइए।
डायरेक्टली
हाँ, Supply में रिलेशनशिप डायरेक्ट है बच्चों और डिमांड में इनवर्स चलता है, indirect मत लिखाइएगा।
sir sir price of related goods में क्या होगा?
अभी सो रहे थे क्या?
सर समझ नहीं आता तो
दो प्रोडक्ट्स हैं कोका कोला के पास, एक है मिनट मेड और एक है Coke cold drink. Minute Maid महँगा बिकता है बाज़ार में, कोक सस्ती बिकती है। कोका कोला किसको बेचेगा? मिनट मेड। क्यों बेचेगा मिनट मेड? अगर आपका जवाब है सर क्योंकि उसका दाम ज़्यादा है, तो मेरा जवाब है क्वांटिटी Supply. अगर आपका जवाब है कि मिनट मेड ज़्यादा इसलिए बिकेगा क्योंकि कोक सस्ती बिक रही है, तो जवाब क्या है? Supply. तो एक ही बिजनेसमैन दो प्रोडक्ट्स बनाता है। एप्पल का एग्जांपल ले लीजिए, अभी वो आईफोन 14 की मैन्युफैक्चरिंग भी कर रहे हैं, 15 की भी, बट ज्यादा प्रमोट किसको कर रहे हैं?
फिफ्टी
15 को। क्यों? क्योंकि मार्केट में उसका रेवेन्यू ज्यादा है। 14 को वो चाहते हैं कम बिके, थोड़ा बिकता रहे बट कम बिके, तो it is supply. 15 का दाम मार्केट में ज्यादा होगा, 15 को बेचना चाहेंगे, 15 का दाम कम होगा, कम बेचना चाहेंगे, it is quantity supplied. तो सिर्फ़ प्राइस की वजह से है तो क्वांटिटी सप्लाइड, इनकी वजह से है तो Supply. समझ में आया? स्कूल क्यों चाहता है कि बच्चे साइंस ज्यादा लें? सर फ़ीस ज्यादा मिलती है ना, क्वांटिटी सप्लाइड। क्यों चाहता है ह्यूमैनिटीज कम लें? क्योंकि फ़ीस कम मिलती है ना, क्वांटिटी Supply. बट स्कूल चाहता है नहीं, जो बच्चा जिस सब्जेक्ट में अच्छा कर पाए उसको वो पढ़ना चाहिए, it is supply. तो आपका स्कूल Supply वाला है कि क्वांटिटी सप्लाइड वाला है? That be better no. खैर जोक्स अपार्ट, समझ में आ गया? झटपट कॉपी करें बच्चों। चलते हैं आगे बच्चों। तो Supply फंक्शन ऑलरेडी मैंने आपको बता दिया क्या होता है, समझ में आ गया? एक पॉइंट इसमें और एक्सप्लेन करूँगा आपको। ये रिलेशनशिप सबको समझ में आ गया बच्चों? S stands for supply of goods, P X is the price, P R is price of related goods. मैं किसी पर्टिकुलर प्रोडक्ट को बना रहा हूँ, रॉ मटेरियल चाइना से आ रहा है, बड़ा सस्ता मिल रहा है बच्चों, I will be able to sell more, या वो मारुति वाले जो अपना रॉ मटेरियल यूएस से लेके आ रहे हैं जो बहुत महँगा मिल रहा है उनको, I will be able to sell more.
I
Government ने हमारे ठेले पे बर्गर पे टैक्स कम लगाया है तो हम ज्यादा बेच पाएँगे, बट ताज वालों पे टैक्स बहुत ज्यादा है तो वो कम बेच पाएँगे, क्योंकि उनका ज़्यादा कमाई का हिस्सा तो टैक्स में चला जाता है। तो आप ऐसे समझ लीजिए, पांच सौ रुपए का बर्गर अगर अट्ठारह परसेंट जीएसटी लग गया, या पिज्जा, बर्गर बड़ा महँगा हो जाएगा, पिज्जा पांच सौ का और अगर अट्ठारह परसेंट जीएसटी लग गया तो कितने का आएगा बच्चों? फाइव नाइनटी। गवर्नमेंट की पॉलिसी है टैक्स बढ़ा दो, तो बिजनेसमैन कहेगा इतना महँगा कौन खरीदेगा, चलो कोई और सामान बेचते हैं, पिज्जा कम बेचते हैं। बट अगर गवर्नमेंट कह रही है सिर्फ पांच परसेंट जीएसटी है पिज्जा पे, तो पांच सौ का पिज्जा अब कितने का हो जाएगा बच्चों? पांच सौ पच्चीस का। अब कंपेरेटिवली कस्टमर्स हमें ज्यादा मिलेंगे, तो हमारी विलिंगनेस ज्यादा पिज्जा बेचने की होगी या कम? ज्यादा। समझ में आ गया नमन जी? नहीं समझ में आया? चलिए, बड़े हिले डुले से लग रहे हैं। स्टेट ऑफ टेक्नोलॉजी, अभी किसी को मैं सौ करोड़ रुपए दे दूँ और बोलूं कि चार घंटे के अंदर गिनना है, कोई नहीं थकेगा, बट पढ़ने को बोल दो तो अंदर से वो ऑरा ही नहीं बन पाता है। खैर, अपने अपने इंटरेस्ट की बात है। मेरे पास चाइनीज मशीन है, आउटपुट बहुत ज्यादा होगा। आपके पास हिंदुस्तानी मशीन है, आउटपुट बहुत कम होगा। Who will be able to sell more? Chinese. फिर से आते हैं, लेटेस्ट फोटोकॉपी मशीन आपने अपनी दुकान पे रख ली, एक मिनट में एक हजार कॉपीज कर पाती है। पुरानी मशीन एक मिनट में सात सौ कॉपीज कर पाती थी। किस मशीन में आउटपुट ज्यादा है चिल्ड्रन? नई वाली में। तो अगर टेक्नोलॉजी लेटेस्ट होगी तो Supply बढ़ेगी और घटिया टेक्नोलॉजी होगी तो Supply घटेगी। नहीं समझे? समझ में आ गया? पीवीआर वालों के पास दिमाग है, दो घंटे की मूवी है तो बारह से तीन, तीन से छह, छह से नौ, नौ से बारह का शो रखने की क्या जरूरत है? बारह से दो का शो रखो, अगला दो पंद्रह से रख दो। पहले सिनेमा थिएटर्स में क्या चलता था? स्टैंडर्ड थ्री आवर्स का शो चलता था। क्यों? क्योंकि मूवी तीन घंटे की होती थी। मूवीज छोटी हो गई, बट वो सिनेमा हाउस वाले बेवकूफ थे, उन्होंने टाइम स्टिल थ्री आवर्स का रखा। तो क्या कर रहे हैं, अपना रेवेन्यू लॉस कर रहे हैं ना। तो बढ़िया टेक्नोलॉजी किसने यूज की? पीवीआर ने। और अगर मूवी सो कॉल्ड तीन घंटे की नहीं भी थी, दो घंटे की थी, तो मैनुअल रील आती थी बड़ी बड़ी, उसको वापस लपेटना पड़ता था, उसमें टाइम लगता था। आजकल तो डाउनलोड है भाई, सीधे स्क्रॉल करना है। तो अगर आपके पास टेक्नोलॉजी बेस्ट है तो आपका आउटपुट ज्यादा, टेक्नोलॉजी पुअर है बच्चों तो आउटपुट। समझ गए इस बात को? नहीं समझे? पक्का? चलिए, सो लॉ ऑफ Supply लिख लें बच्चों अपनी कॉपी में। Other things remaining constant. Sir कौन से अदर थिंग्स रिमेनिंग कांस्टेंट? अगर बाजार में दाम बढ़ा है तो मैं ज्यादा बेचूँगा, कम है तो मैं कम बेचूँगा। भाड़ में गया इनपुट कॉस्ट, भाड़ में गई गवर्नमेंट पॉलिसी, भाड़ में गई state of technology. We are concerned and loyal with only what children? किसकी प्राइस? रिलेटेड गुड की नहीं, उस पर्टिकुलर कमोडिटी की। तो सर यहाँ पे तो ये लिखा नहीं है, मैं लिख देता हूँ, ऐसी क्या बात है। Price of the commodity itself. सुनाई पड़ी बात बच्चों? Price of the commodity itself. तो वी आर कंसर्न्ड विद, अगर मार्केट में कमोडिटी का प्राइस बढ़ेगा, I will be willing to sell more, दाम गिरेगा, I will be willing to sell less. दूसरी कमोडिटी गई भाड़ में, इनपुट कॉस्ट भाड़ में, गवर्नमेंट पॉलिसी भाड़ में और स्टेट ऑफ टेक्नोलॉजी भाड़ में। अब ये ना लिख के चले आना, अगर पूछा जाए what is the meaning of ceteris paribus, teacher जाए भाड़ में। समझ में आ गया? आपके स्कूल में जो आपके सब्जेक्ट टीचर्स हैं, जो वो आपको इंस्ट्रक्शन देते हैं, आप फॉलो करते हैं चिल्ड्रन। क्या आप चपरासी का इंस्ट्रक्शन फॉलो करेंगे? चपरासी जाए भाड़ में। जो आपके स्कूल का IT head होगा, क्या आप उसका इंस्ट्रक्शन फॉलो करेंगे? आपको उससे कोई मतलब ही नहीं है। तो वो सारे लोग कौन से हैं? सेट्रस पैराबिस। घर में कितनी बार होता होगा मम्मी पापा से बोलती होंगी देखिए मेरी बात सुनी नहीं रहा है, सुनी नहीं रही है, तो पापा क्या बोलेंगे मम्मी को, तुम इनके लिए सेट्रस पैराबिस हो, अदर थिंग्स रिमेनिंग कांस्टेंट। समझ में आई बात? पापा ने जो बोला एक बार में आपने मान लिया, तो पापा क्या हो गए? प्राइस। और सर हम क्या है? आप क्वांटिटी सप्लाइड हैं। समझ गए बच्चों बातों को? चाट वाला कह रहा है कि चाट का दाम अगर बढ़ेगा तो मैं ज्यादा बेचूँगा, चाट का दाम गिरेगा तो मैं कम बेचूँगा। फुल्की से कोई मतलब नहीं, आलू पालक से कोई मतलब नहीं, करेले से कोई मतलब नहीं, टमाटर से कोई मतलब नहीं है, इनपुट कॉस्ट से कोई मतलब नहीं, गवर्नमेंट पॉलिसी से कोई मतलब नहीं, इससे कोई मतलब नहीं। समझ गए law of supply? Other things remaining constant का मतलब समझ गए? तो अदर थिंग्स रिमेनिंग कांस्टेंट का मतलब है following factors are ignored. So you were traveling via train और आप सो रहे थे और बहुत शोर मच रहा था एसी टू टीयर के डिब्बे में भी। ढेर सारे लोग भजिया पकौड़ी बेच रहे थे, कोई चेन और साबुन बेचने चला आया, कोई ताली बजा बजा के पैसा मांगने चला आया, और ट्रेन की स्पीड भी बहुत बढ़िया थी। क्या आपको इन सब चीजों से मतलब है? नो। अगर चादर तकिया बढ़िया है, you will sleep more, बिच्छू है उसके अंदर, you will sleep less, other things remaining constant. तो जब आप क्लास में बैठे हैं, मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, आप सिर्फ अपने सब्जेक्ट से मतलब रखिए। बगल वाला क्या सोच रहा है, आपका दिमाग कह रहा है मैं थक गया हूँ, आपका पेट कह रहा है मेरे को भूख लगी, भुक्कड़ हो गया हूँ, टांगे जवाब दे दी हैं, कोई मतलब इन सब चीजों से है ही नहीं। समझ में आ गई बात? समझ में आ गई बात? लिख लीजिए झटपट फास्ट।
क्या आएगा फिर?
हाँ, रिवीजन हो जाएगा इसलिए जल्दी पढ़ लेंगे। तो खैर समझ में आ गया बच्चों पक्का? तो आप McDonald's गए, वहाँ पे सॉफ्टी का दाम बढ़ा हुआ है, तो वो सारे के सारे स्टाफ मेंबर्स सिर्फ सॉफ्टी बेचने पे ध्यान दे रहे हैं, और जब बर्गर का दाम कम हो गया तो उस पर कोई ध्यान ही नहीं दे रहे हैं।
Yes sir.
Is that clear? उनको इससे मतलब है ही नहीं कि सो कॉल्ड दूसरा प्रोडक्ट कितने में बिक रहा है। उनको इससे कोई मतलब ही नहीं है कि सॉफ्टी की इनपुट कॉस्ट क्या है। उनको कोई मतलब नहीं कि गवर्नमेंट ने बैन लगाया हुआ कि सॉफ्टी नहीं खिलानी, पब्लिक को गला खराब हो जाएगा। और उनको इससे कोई मतलब नहीं कि उनकी टेक्नोलॉजी क्या है। किससे मतलब है?
प्राइस से। समझ में आ गया? तो अगर मैकडोनल्ड्स के पास एडवांस मशीन है, पंद्रह सॉफ्टी एक बार में रिफिल होती है, खटाक से वो क्या कहते हैं, कोन गिरते हैं, उसके अंदर वो मिलावटी वनीला पाउडर पानी मिला के ठंडा करके भर दिया, तो वो ज्यादा बेच पाएँगे। बट सॉरी बच्चों, ये लॉ ऑफ Supply नहीं है। तो लॉ ऑफ Supply तभी बोलेंगे जब प्राइस के बढ़ने से I am willing to sell more और प्राइस के गिरने से I am willing to sell less. और अगर किसी वजह से हम ज्यादा या कम बेचना चाहते हैं, सॉरी, ये लॉ ऑफ Supply नहीं है। अभी लेनोवो के शोरूम से फोन आ गया, सर हमारे यहाँ नया प्रोसेसर आया है, सर डिस्प्ले पे लैपटॉप है, अगर आप खरीदना चाहते हैं तो आ जाइए। क्योंकि उनकी फैक्ट्री में लैपटॉप का प्रोडक्शन ज्यादा हो गया, गवर्नमेंट ने बैन लगा दिया है, तो उनको अपना चाइनीज प्रोडक्ट जल्दी जल्दी बेच के खत्म करना है। क्योंकि उनकी इनपुट कॉस्ट बहुत सस्ती है तो कह रहे हैं जल्दी जल्दी स्टॉक बेचो, क्योंकि नया लैपटॉप जो आएगा वो ज्यादा फ्रीबीज के साथ उतनी प्राइस पे आएगा। सॉरी बच्चों, ये लॉ ऑफ Supply नहीं है। बट अगर वो मेरे को बोले सर दाम बढ़ा है, हमारा प्रॉफिट ज्यादा हो जाएगा, सर खरीद लीजिए, मैंने कहा नेकी और पूछ पूछ, बिल्कुल भेज रहे हैं अपने बेवकूफ स्टूडेंट्स को। It is law of Supply. Kushal ji होते तो बोल देते उनको, चले गए वो। समझ में आ गया बच्चों? समझ में आ गया? बट आप लोग तो जीनियस है, इसलिए आप लोग तो ये बात मानेंगे नहीं। Understood what is law of Supply? पक्का? चाट वाले की दुकान पे मैं गया एक दिन, मैंने कहा तुम ये टिक्की बेचने में बड़ा इंटरेस्ट दिखा रहे हो। कह रहे सर इसमें मेरे को ज्यादा पैसे मिलते हैं। तुम ये मिर्ची वाला आलू बेचने में कम इंटरेस्ट दिखा रहे हो, सर मेरे को इसमें पैसे कम मिलते हैं। Is that clear? तो चाट वाला is doing what? Law of Supply. फिर एक कबाब पराठे वाले क्या गए, मैंने कहा why you are selling more kebab paratha? Sir Maggi कम बिक रही है ना। मैंने कहा okay. Why you are selling more kebab paratha? Sir ये जो कबाब बनता है ये चने की दाल से बनता है, veg kebab, non not vegetarian, तो इसलिए मैं इसको ज्यादा बेचना चाह रहा हूँ। गवर्नमेंट ने कहा जो जो कबाब पराठा बेचेगा, समझ में आ गया, उसके खाते में पंद्रह लाख आ जाएगा। तो वो इसलिए बेच रहा है क्योंकि कबाब पराठे की टेक्नोलॉजी उसके पास बढ़िया है और दूसरी टेक्नोलॉजी बढ़िया। समझ में आ गई ये बात चल रही है?
Yes sir.
Understood everybody?
Yes sir.
चलिए, हाँ पूछिए पूछिए पूछिए, क्या डाउट था?
Doubt. Sir, प्राइस होता है प्रॉफिट मार्जिन
ना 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 ना, क्योंकि प्राइस जब बढ़ेगी तो आपका प्रॉफिट मार्जिन बढ़ेगा। तो लॉ ऑफ Supply जब लिखा गया दुनिया में तो यही लिखा गया when price increases, ये नहीं लिखा प्रॉफिट मार्जिन इंक्रीजेस। इस एग्जांपल से क्लियर कर देता हूं, नॉट टू वरी। मान लीजिए cost of manufacturing a product is eight rupee ninety paisa, आप उसे दस रुपए में बेच रहे हैं तो आपका प्रॉफिट कितना हो रहा है बच्चों? एक रुपए दस पैसे का।
आप जब उसे बीस रुपए में बेचेंगे, इज that clear, तो आपका प्रॉफिट कितना हो गया? ग्यारह रुपए दस पैसे का। सर जब तीस में बेचेंगे, अब थोड़ी तो तमीज रखो, जब तीस में बेचोगे तो बच्चों दाम भी थोड़ा सा over the period of time manufacturing का बढ़ जाएगा। प्रॉफिट कितना है? अट्ठारह रुपए। जब चालीस का बेचोगे तो कॉस्ट भी पंद्रह रुपए हो गई, प्रॉफिट कितना है? पच्चीस का। आपके प्रॉफिट मार्जिन बढ़ रहे हैं, इसीलिए आप ज्यादा बेच रहे हो। बट जब आप लॉ लिख के आओगे तो उसमें प्राइस वर्ड लिखना है, प्रॉफिट मार्जिन नहीं लिखना। जैसे मैंने पढ़ा था ना, पढ़ाया था why does demand curve slope downwards, तो यहाँ पे पढ़ाऊँगा why does supply curve slope upwards, वहाँ पे ये बात आएगी। प्राइस बढ़ने के साथ साथ हमारा प्रॉफिट मार्जिन भी बढ़ जाता है, that's why we are willing to sell more. वो अंदर की बात है। बट जब लॉ ऑफ Supply लिखेंगे तो शब्द सिर्फ प्राइस यूज होगा।
और सर जो लोग बोलते हैं कंपनी ने प्राइस बढ़ा दिया इसलिए हमें बनाना पड़ रहा है।
ओके, तो सब झूठ बोलते हैं, पागलपंती की बात है सब, ऐसा कुछ नहीं है।
सर सर अ, जैसे इनपुट कॉस्ट अगर बढ़ेगा ड्यू टू सम रीजन तो प्राइस
हाँ, बट जरूरी नहीं कि मार्केट में दाम लोग हमको ज्यादा देंगे in a shorter period. Input cost बढ़ गई फैक्ट्री की, फैक्ट्री ने मेरे को जो Supply किया वो महँगा बेचा, बट बाजार में ऑलरेडी पुराना स्टॉक अवेलेबल है, तो मार्केट का price is different. I repeat, अचानक से ये मार्केट प्राइस बढ़ेगा नहीं, it will take time. तो स्टार्टिंग में क्योंकि हमें महँगा मिल रहा है सामान, तो हमारा प्रॉफिट पर यूनिट कम होगा कि बढ़ेगा? कम होगा। तो अब हमारा प्रॉफिट पर यूनिट जब कम हो रहा है, क्या हमारा चार्म होगा ज्यादा बेचने का? बिल्कुल नहीं।
सर लेकिन प्राइस तो बढ़ाएँगे ना कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन के बढ़ने से।
तो हम कौन है? हम बिजनेसमैन है, बिजनेसमैन है, आपकी मैन्युफैक्चरिंग है, तो ठीक है आप प्राइस बढ़ाओगे, बट इसको प्राइस बढ़ाना नहीं बोलते, इसको कॉस्ट बढ़ाना बोलते हैं।
सर हम बिजनेसमैन
मान लीजिए कि ढेर सारे लोग शूज बना रहे हैं, दस फैक्ट्रीज में से चार ऐसी हैं जिनको लेदर महँगा मिल रहा है, तो इनकी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन क्या होगी? बढ़ जाएगी। बट छह फैक्ट्रीज के पास अभी भी पुराना सस्ते दाम का खरीदा हुआ लेदर है, तो बच्चों वो तो हमसे सस्ता सामान बेचेंगे, तो हमारा कस्टमर कहाँ भाग जाएगा? सस्ते वाले के पास। तो अभी हम भी उसी प्राइस पे बेचेंगे जो मार्केट में चल रहा है। Over the period of time जब उनके पास भी रॉ मटेरियल खत्म हो जाएगा, उनके पास भी सप्लाईज महँगे रॉ मटेरियल की आएँगी, तो वो भी दाम बढ़ा देंगे। तो ये टाइम ड्यूरेशन का डिफरेंस है यहाँ पे। अब तो जब तक शॉर्ट पीरियड में उनका स्टॉक महँगा नहीं होता, उनका कॉस्ट महँगा नहीं होता, तब तक हम प्राइस नहीं बढ़ाएँगे और हम कोशिश करेंगे कि कमी बेचें, क्योंकि अगर आपने ज्यादा बना के आज बेच दिया तो जो प्रॉफिट कमाने का मौका है आने वाले टाइम में, वो मौका आप खो देंगे, क्योंकि आपने तो मैक्सिमम स्टॉक घटे हुए दाम पे बेच दिया।
सर लेकिन हम तो
इसलिए
सर तो उस प्रोसेस को क्वांटिटी सप्लाई बोलेंगे कि Supply, क्योंकि सर कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन के बढ़ने से प्राइस बढ़ा है और तब हम लोग ने बेचा है।
नहीं, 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 आप मेरी बात ही नहीं समझ पा रहे हैं। कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन के बढ़ने से प्राइस जो है, ये हमारा प्राइस हम थोड़ा डिसाइड करते हैं, ये कौन डिसाइड करेगा दाम?
मार्केट।
मार्केट। मान लो मैं दस रुपए में प्रोडक्ट बेच रहा हूँ, मेरी कॉस्ट कितनी है? एट पॉइंट नाइन। अब मान लेते हैं कि रॉ मटेरियल महँगा हो गया और हमारी कॉस्ट जो है वो नाइन रुपी फोर्टी पैसा हो गई है, बाकी सप्लायर्स को अभी भी 8.90 में ये प्रोडक्ट मिल रहा है मतलब बाकी फैक्ट्री वालों को। बाज़ार में दाम क्या चल रहा है? टेन रुपी। हमारा इनपुट कॉस्ट नौ रुपए चालीस पैसे, उनकी इनपुट कॉस्ट स्टिल आठ रुपए नब्बे पैसे। अभी दो महीना लगेगा, तब इन लोगों की भी इनपुट कॉस्ट बढ़ के कितनी हो जाएगी? 9.4। तो हमको लग रहा है कि अगर एक रुपए दस पैसे कमाने हैं तो हम इस प्रोडक्ट को कम से कम दस रुपए पचास पैसे में बेचेंगे। बट हम दस रुपए से ऊपर पे इसको नहीं बेच पा रहे हैं, क्योंकि कुछ लोगों की आज भी इनपुट कॉस्ट कितनी है?
Eight point nine.
8.9। वो तो आज भी बाज़ार में दस का ही बेच रहे हैं। अगर हम साढ़े दस का बेचेंगे, आएगा कस्टमर हमारे पास? मोनोपोली उसने क्रिएट कर दी, कस्टमर वहाँ भाग जाएगा। तो हमारे प्रॉफिट्स थोड़े से क्या हो गए? लो हो गए। जब तक दो महीने बाद इनको भी रॉ मटेरियल महँगा नहीं मिल जाता, तब तक हम क्वांटिटी थोड़ी सी सेम प्राइस पे कम कर देंगे, ताकि हम जब मार्केट में पूरा दाम बढ़े, साढ़े दस हो जाए, तब अपना रंग दिखाएँ, ज़्यादा प्रोडक्ट बेचें और ज़्यादा प्रॉफिट कमाएँ। इसको आप बोलेंगे what is called as supply, क्योंकि सेम प्राइस पे आप कम बेचने लग गए हैं। Is that clear? चलिए समझ गए इस बात को। तो ये जो प्राइस होती है चिल्ड्रन, ये कोई कॉस्ट प्राइस नहीं होती है, ये मार्केट प्राइस होती है। और मार्केट प्राइस कोई एक जना डिटरमिन नहीं करता, it is determined with the interaction of the forces of demand and supply. ये कहानी आपको मार्केट इक्विलिब्रियम में पढ़ाई जाएगी। Supply में सबसे पहले आपने क्या पढ़ा? अदर थिंग्स रिमेनिंग कांस्टेंट। तो आपने पूछा, अच्छे स्टूडेंट है, मेरा मन किया चलो बता देता हूँ, नहीं तो मैं सीधे अपना टाइम पास करता और मैं बोलता भाई लॉ ऑफ़ Supply क्या बोलता है? अदर थिंग्स रिमेनिंग कांस्टेंट। समझ में आ गया? हमें पीछे से गुड्स महँगी प्राइस में बिक रहे हैं, मिल रहे हैं, मतलब हमारी इनपुट कॉस्ट क्या हुई चल रहे हैं, तो सर क्या करेंगे? मतलब ही नहीं है, ये सब चीजें आगे चल के पढ़नी है। बट I thought कि आप पूछ रहे हो तो पढ़ा दूँ। तो अगर मेरी इनपुट कॉस्ट बढ़ गई, मैं सात रुपए का चीज खरीदता था, प्रोसेस करके मेरे को साढ़े आठ की पड़ती थी, मैं दस की बेच देता था। अब सात रुपए वाली चीज मिल ही नौ रुपए की रही है, क्या मैं दस में बेच पाऊँगा? नौ में मिल रही है, डेढ़ रुपए प्रोसेसिंग कॉस्ट, साढ़े दस तो उसकी मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट आ गई, डेढ़ दो रुपए कमाना है, बारह रुपए हो जाएगा कि नहीं? Sorry, that is not law of supply. Law of supply जब आप पढ़ते हैं तो आपको इन बातों से कोई लेना देना नहीं होता है। Is that understood? Rishabh ji समझ गए? गीतिका जी, पापी जी तो एब्सेंट है, हार्दिक जी समझ गए, तुषार जी समझ गए?
Yes. Yes.
तो ये क्वेश्चन यहाँ पे एक तरह का इनवैलिड क्वेश्चन है कि दाम बढ़ा, इनपुट कॉस्ट बढ़ी, तो हम सर बढ़ा के बेचेंगे। और पता है दिमाग में क्वेश्चन क्या है आपके, जब इनपुट कॉस्ट बढ़ेगी तो ये प्राइस भी क्या होगा, ये बढ़ेगा तो फिर इसको ज्यादा बेचो। अरे पागल है क्या हम? अगर ज्यादा बेच के सारा स्टॉक क्लियर कर देंगे तो कल को जब प्रॉफिट कमाने का समय आएगा आपके पास स्टॉक होगा ही नहीं। तो इसीलिए उन फैक्टर्स को कांस्टेंट रखा गया है। समझ गए? चलिए शेड्यूल बना लिया सबने? एवरीबॉडी तुरंत एक ग्राफ प्लॉट कर लीजिए बच्चों इसी से रिलेटेड।
ये बात सबको क्लियर हो गई कि नहीं?
Yes.
तो कंफ्यूजन तो नहीं है?
Yes. No.
चलिए तो इसको समझना ऐसे ही है that your cost of production is rupee eight is rupee eight is rupee eight is rupee eight. यहाँ पे आपका प्रॉफिट दो रुपए का है, यहाँ प्रॉफिट बारह रुपए का, यहाँ प्रॉफिट बाईस रुपए का और यहाँ प्रॉफिट बत्तीस रुपए का। You are willing to sell more only and only due to what children? More profit, more profit. But अगर आठ रुपए की चीज का कॉस्ट बढ़ के ग्यारह रुपए हो जाता है चिल्ड्रन, तब आप बोलेंगे सर प्राइस बढ़ गया, तो जब प्राइस बढ़ गया तो I should sell more ना, इस बढ़े हुए प्राइस ने आपका प्रॉफिट गिराया होगा, क्योंकि बाजार में दाम क्या चल रहा है, टेन रुपी चल रहा है। बाजार में दाम क्या चल रहा है, तो कोई भी बिजनेसमैन क्या ग्यारह का बना के दस में बेचेगा? तो यहाँ पे क्वांटिटी क्या हो जाएगी, जीरो। बीस का जब बिक रहा है, ग्यारह में बन रहा है, what is your profit, nine. पहले कितना हो रहा था, ट्वेल्व, तो यहाँ पे आप चार नहीं बेचेंगे, यहाँ से दो ही बेचना चाहेंगे। तीस में बेच रहे थे, आठ का कॉस्ट था, प्रॉफिट कितना था, बाईस। अब आपकी कॉस्ट कितनी हो गई, ग्यारह। मार्केट में प्राइस अभी भी तीस है, क्यों? मैक्सिमम बिजनेसमैन के पास तो ओल्ड सप्लाईज पड़ी हुई है, वो तीस में बेचकर खुश हैं। तो आप क्या छह यूनिट बेचेंगे बच्चों? नो। ग्यारह का सामान तीस में बिकेगा तो what is your profit children, nineteen rupees. पहले कितना प्रॉफिट था, बाईस रुपए, तो आप कहेंगे चलो चार ही यूनिट बेचो। तो ये प्राइस और ये कॉस्ट दोनों में डिफरेंस होता है children. Price is not cost, cost is not price. Cost जितने में आपने उसको प्रोसेस करके बाजार में बेचने लायक बनाया, प्राइस जो आपको मार्केट से मिल रही है। तो प्राइस और कॉस्ट का जो डिफरेंस होगा that is your profit basically. समझ गए? तो आप कृपया करके कॉस्ट को प्राइस से ना कंफ्यूज हो। शेड्यूल ड्रॉन चिल्ड्रन। चलिए होमवर्क is कि आप इस तरह का एक ग्राफ बनाएँगे, एक्स एक्सेस पे वन वन सेंटीमीटर का गैप और वाई एक्सेस पे भी वन वन सेंटीमीटर का गैप बन जाएगा। चलिए that's all for today.